जी हां, नमस्कार साथियों, एक और बड़ी खबर सीकर जिले से मिल रही है। सीकर जिले के बालरा थाना क्षेत्र के ग्रामीण इलाके से एक और बेहद बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल अनैतिक कार्य करने अस्मत लूटने का बड़ा मामला सामने आया है। इस वारदात में आपको बता दें कि महिला ने पति और उसके भाई के खिलाफ नामजद रिपोर्ट कराई। वहीं पुलिस प्रशासन इनके आरोपियों के नाम लेने से इनकार कर रही है। दरअसल आपको बता दें कि इस मामले की जांच पड़ताल कर रहे थाना अधिकारी बाबूलाल मीणा ने बताया कि 5 दिसंबर को महिला ने रिपोर्ट दर्ज कराई, जिसमें उसने बताया कि साल 2014 में उसकी शादी बालरा थाना क्षेत्र के रहने वाले युवक से हुई थी। शादी के बाद उसे एक लड़का भी है और साथ में उसके पति और सास दोनों दहेज के लिए उसे परेशान करने लगे। वहीं 15 सितंबर को उसके पति और सास उन्हें प्रताड़ित करने का बड़ा मामला सामने आया था। उसी रात उस महिला का देवर उसे कमरे पर ले गया और इसी के चलते बोलेरो गाड़ी में उसे झुंझुनू जिले के ढूंढलोद क्षेत्र ले गया, जहां से स्लीपर बस में बैठाकर उसे अपने साथ दिल्ली ले गया और जहां पर एक कमरे में ले जाकर इस वारदात को अंजाम दिया। थानाधिकारी बाबूलाल मीणा ने बताया कि रिपोर्ट के आधार पर मामला दर्ज हुआ है, जिसमें जांच शुरू कर दी गई है, जिसमें कॉल डिटेल और मोबाइल टावर लोकेशन के आधार पर आरोपी को दोनों को गिरफ्तार कर लिया है। फिलहाल मामले की अनुसंधान जारी है। सो दोस्तों, प्रदेश भर की नई ताज़ा अपडेट के लिए बने रहिए चैनल से। अगर आप चैनल से नए जुड़े हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।